Hello friends, this is Imran from Hayat Digital. Welcome to the new video of YouTube monetization course. Friends, आज के इस वीडियो में हम अपना एक ऐड बनाएंगे। ऐड बेसिकली होता क्या है, ये एक छोटा सा वीडियो क्लिप होता है जिसमें हमें अपने यूट्यूब चैनल के बारे में प्रमोट करना होता है। अगर मेरा फिटनेस से रिलेटेड कोई चैनल है या बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड कोई चैनल है तो मैं एक छोटा सा वीडियो क्लिप बनाऊंगा जिसे मैं प्रमोशनल वीडियो भी कह सकता हूं, जिसमें मैं बोलूँगा क्या आप बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हो, क्या आप अपने आप को स्लिम करना चाहते हो, अपने फैट्स को बर्न करना चाहते हो, हेल्दी दिखना चाहते हो, तो आपको अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। मैं अपने चैनल पर ऑलरेडी 40 टू 45 वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ। मैं हर वीक एक नया वीडियो लेकर के आता हूँ और वो बहुत ही हेल्पफुल होता है और बहुत ही इजी वे में आप उसे अपने घर पे कर सकते हो। For more information and videos subscribe to my YouTube channel. आप अपने चैनल का नाम बोल लो, ठीक है। तो ये पूरा एक वीडियो प्रमोशनल वीडियो होगा सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए, राइट। जैसे आपके फेसबुक में सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए अलग से ऐड चलाने का ऑप्शन होता है, यूट्यूब में ऐसा कुछ भी नहीं होता। यूट्यूब में आपको अपने चैनल के लिए एक प्रमोशनल वीडियो बनाना होगा, बहुत छोटा सा, ठीक है। उस छोटे से वीडियो क्लिप में आपको अपने यूट्यूब चैनल के बारे में प्रमोट करना होगा, राइट। आइए हम एक वीडियो कैंपेन चला कर देखते हैं। सबसे पहले न्यू कैंपेन पे आना है, फिर create a campaign without a goals guidance पे सेलेक्ट करना है और यहाँ से आके आपको वीडियो पे सेलेक्ट करना है और ये कस्टम वीडियो कैंपेन के साथ कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे अपने कैंपेन का नाम डालना है। Let's say आप बच्चों की कहानी बनाते हो या फिर कुछ भी, चलो कुकिंग मान लेते हैं, ठीक है। कुकिंग से रिलेटेड आपका चैनल है। आप कितना अमाउंट खर्च करना चाहते हो, आपके पास दो ऑप्शन है। आप या तो लोअर लिमिट से शुरू करो और अपर लिमिट तक जाओ, या आप अपर लिमिट से शुरू करके लोअर लिमिट पे आ सकते हो। इसका क्या मतलब हुआ, सपोज आपने हंड्रेड रुपीज़ के ऐड चलाए, उससे कन्वर्जन और सब्सक्राइबर नहीं मिल रहे, तो आप वन ट्वेंटी जाओगे, वन थर्टी जाओगे, वन फोर्टी जाओगे, ठीक है। आप धीरे धीरे अपने अमाउंट को इंक्रीज़ करोगे और देखोगे रिजल्ट कैसा मिल रहा है।
इसी का रिवर्स, आपने 300 का ऐड चलाया, आपको बहुत सारे कन्वर्जन मिले, बहुत सारे सब्सक्राइबर मिले, तो आप क्या करोगे, आप अपने अमाउंट को रिड्यूस करोगे, 280 का ऐड चला कर देखोगे। फिर अगर उसमें भी आपको अच्छे सब्सक्राइबर मिल रहे हैं तो आप 250 का ऐड चला करके देखोगे, राइट। तो आपके पास दोनों ऑप्शन है, लोअर टू हायर और हायर टू लोअर आने का, ठीक है। अब आपको यहाँ पे डेट डालना है, कब से आप अपना ऐड शुरू करना चाहते हो और कब आप अपना ऐड ख़त्म करना चाहते हो। सपोज मैं थर्टी फर्स्ट अगस्त को ख़त्म करना चाहता हूँ, ठीक है। अब इसमें क्या है, नेक्स्ट इज नेटवर्क. नेटवर्क में आपको क्या करना है, सिर्फ यूट्यूब वीडियोस के लिए ही आप अपने ऐड को अभी सेलेक्ट करोगे, राइट। फिर है लोकेशन, आप चाहो तो एक पर्टिकुलर लोकेशन भी एंटर कर सकते हो। यहाँ पे पिन कोड एंटर करोगे तो जैसे ही मैंने पिन कोड डाला, ये न्यू दिल्ली इंडिया सिटी आ गया, राइट। या फिर आप ऑल ओवर इंडिया दिखा सकते हो या ऑल ओवर द वर्ल्ड दिखा सकते हो, ठीक है। लैंग्वेज, ऑल लैंग्वेज ही रहने देना है, कोई दिक्कत नहीं है। इन्वेंट्री टाइप, अभी ये समझ लीजिए ये कुछ हमेशा आपको इसमें स्टैंडर्ड इन्वेंट्री ही रखना है। ये इन्वेंट्री टाइप गूगल ने क्यों डाला, क्योंकि कुछ दिनों पहले आ, ऐसा हो रहा था, कुछ नोन ब्रांड्स थे जैसे जॉनसन एंड जॉनसन, तो जहाँ बच्चों के साथ एब्यूजिव हरकत हो रही थी और जहाँ पे क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हो रहे थे वहाँ पे उनका ऐड दिख रहा था। तो इररिलेवेंट जगह पे ऐड ना दिखे, इस चीज़ को बचाने के लिए फिर गूगल ने क्या लॉन्च किया, ये इन्वेंट्री टाइप लॉन्च किया। इसमें आपको रिकमेंडेड स्टैंडर्ड इन्वेंट्री पे ही हमेशा रखना है, ठीक है। Then comes exclude excluded types and levels. इसमें क्या है, इसमें आप, आप चाहो तो लाइव स्ट्रीमिंग वीडियोस में अपना ऐड को नहीं दिखाना चाहते हो तो यहाँ सेलेक्ट कर लो आप, ठीक है। या embedded videos, embedded YouTube videos पे आप अगर नहीं दिखाना चाहते हो तो आप इसे भी सेलेक्ट कर सकते हो। इस तरफ क्या है, बहुत सारे ऑडियंसेस के बारे में, जैसे कि मैच्योर्ड ऑडियंस। अब अगर आपके यूट्यूब चैनल पे छोटे बच्चों की कहानी आती है तो आप उसे बड़े ऑडियंस को दिखाकर क्या करोगे, आप चाहो तो उसे एक्सक्लूड कर सकते हो। आप जिस जिस चीज़ को यहाँ पे टिक करोगे वो ऑटोमेटिकली एक्सक्लूड हो जाएंगे, उस ऑडियंस को आपका ऐड नहीं दिखाया जाएगा, राइट। ये आप सेलेक्ट कर लोगे आप अपने चैनल के अकॉर्डिंग। फिर आते हैं एडिशनल सेटिंग्स पे। इसमें कन्वर्जन अभी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। फ्रीक्वेंसी कैपिंग ये देख लीजिए, कैप इंप्रेशन फ्रीक्वेंसी, देखिए दो चीज़ें होती हैं, एक इम्प्रेशन आपके वीडियो का दिखना और एक आपके वीडियो का देखे जाना, दोनों में फ़र्क है, राइट। तो आप इसको छेड़छाड़ ना करिएगा, इसे देखिएगा। आप इसे जैसे ही चेक करोगे, इसमें पूछता है आप एक पर्टिकुलर यूज़र को अपना ऐड कितनी बार दिखाना चाहते हो। लाइक मैंने कहा दो बार पर डे दिखाना चाहते हो, पर वीक दिखाना चाहते हो या पर मंथ दिखाना चाहते हो, राइट। आप इसको चेंज भी कर सकते हो, आप इसे फोर कर दो और पर वीक कर दो, ठीक है, या पर मंथ कर दो। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप एक यूज़र को अपने वीडियो को, अपने ऐड को कितनी बार दिखाना चाहते हो, आप यहाँ से उसे लिमिट लगा सकते हो, राइट। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है शेड्यूल का, आप दिन के किस हिस्से में दिखाना चाहते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए मंडे टू फ्राइडे है, आप वीडियो के थ्रू, आपका कोई रेस्टोरेंट है या फूड ट्रक का बिजनेस है, ठीक है, और आसपास के लोकेशन में एक पर्टिकुलर कॉल सेंटर का हब है जहाँ लोग लंच करते हैं बाहर, ठीक है, तो Monday to Friday, Monday to Friday आप टारगेट कर सकते हो क्योंकि सैटरडे संडे वहाँ ऑफ रहेगा, तो आप Monday to Friday working hours पे अपने ऐड को चला सकते हो। इससे फ़ायदा क्या होगा कि उस पर्टिकुलर पीरियड में, उस पर्टिकुलर लोकेशन में जो आप पिन कोड एंटर करोगे उसी जगह आपके ऐड चलेंगे, आपके पैसे बचेंगे, स्पेसिफिक, बिल्कुल स्पेसिफिक ऐड चलेगा जो आपके कन्वर्जन में बहुत बेनिफिशियल होगा। समझ में आ रही है बात? और अगर आपका जनरल यूट्यूब चैनल है, जैसे कि cooking, fitness, beauty and fitness, इस तरह के ऐड हैं, तो ऑल डे आप ऐड चला सकते हो, राइट। फिर ग्रुप नेम, इसे छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। अगेन ये हमने देखा था डेमोग्राफिक में, अगर आप अपने ऐड को फीमेल को नहीं दिखाना चाहते हो इसे अनचेक कर दो, अननोन को नहीं दिखाना चाहते हो अनचेक कर दो, ठीक है। इट्स ऑल योर चॉइस कि आप किस ऑडियंस को टारगेट करना चाहते हो, किस एज ग्रुप को आप टारगेट करना चाहते हो, ठीक है, और किस पेरेंटल स्टेटस को आप टारगेट करना चाहते हो, ये कंप्लीटली आपकी चॉइस है, ठीक है। उसी तरह से ऑडियंसेस, ऑडियंसेस के लिए हम एक अलग वीडियो बनाएंगे कि ऑडियंस को टारगेट करके हम कैसे वीडियो ऐड चलाते हैं। अभी हम लोग कीवर्ड के ऊपर करते हैं, ठीक है। लाइक हमने कुकिंग रखा है ना, लर्न कुकिंग ईजली, ठीक है, या आप सिंपली ऐसे रख लो, इजी कुकिंग। आपको एक बात समझना होगा, यहाँ यूट्यूब में एग्जैक्ट मैच का सिस्टम नहीं होता, राइट। वो एक ब्रॉड कीवर्ड के ऊपर वीडियो सर्च होते हैं, तो आपको वैसे ही कीवर्ड यूज करना है। इजी कुकिंग, फ्रेंडली कुकिंग, ठीक है। इस तरह से आप अपने कीवर्ड को सेट कर सकते हो, ठीक है। सिमिलरली आप टॉपिक भी सेलेक्ट कर सकते हो, किस टॉपिक के ऊपर है, कैसा है, गेम्स है, जॉब से, एजुकेशन से रिलेटेड है या फिर न्यूज़ से रिलेटेड है, ठीक है। इस तरह से आप टॉपिक भी सेलेक्ट कर सकते हो। टॉपिक वाइज भी हम एक अलग से वीडियो ऐड चलाने का सिखाएंगे। अभी हम लोग सिर्फ कीवर्ड के बेसिस पे ऐड चला रहे हैं, राइट। फिर यहाँ पे आपको मैक्सिमम सीपीवी की जगह टारगेट सीपीएम करना है, ठीक है। जैसे ही आप टारगेट सीपीएम करोगे, नीचे आ जाएगा ऑप्शन टारगेट सीपीएम बिड, ठीक है। इसे आपको हंड्रेड रुपीज़ करना है, ठीक है। अब देखिए नीचे क्या है, टॉप कंटेंट बिड एडजस्टमेंट। इसका क्या मतलब हुआ कि जब यूट्यूब आपके ऐड को नॉर्मल चैनल पे चलाएगा, नॉर्मल वीडियोस पे चलाएगा, तो उसके लिए आप सौ रुपये दे रहे हो। लेकिन कुछ नॉन यूट्यूबर हैं, कुछ फेमस यूट्यूबर हैं, अगर उनके वीडियोस पे, उनके चैनल्स पे आपके आपके ऐड को चलाता है तो उसके लिए आप कितना एक्स्ट्रा दे सकते हो। लेट से मैं कह रहा हूँ फाइव परसेंट एक्स्ट्रा मैं दे सकता हूँ, तो मेरा सौ रुपये था, पाँच परसेंट और एक्स्ट्रा लग के मेरा टोटल बजट कितना हो गया, वन हंड्रेड फाइव रुपीज़। समझ गए? लाइक आप इसको ऐसे समझो कि डीडी न्यूज़ जिसे आजकल कोई नहीं देखता, और आप समझ लो स्टार प्लस जिसे सब कोई देखते हैं, ठीक है, या स्टार न्यूज़ जिसे सब कोई देखते हैं, तो डीडी न्यूज़ पे ऐड चलाने का ये अमाउंट है हंड्रेड रुपीज़, लेकिन प्रीमियम चैनल के ऊपर ऐड चलाने का फाइव परसेंट एक्स्ट्रा आप पे करोगे, ठीक है, क्योंकि उसे ज़्यादा लोग देखते हैं। अब आपको क्या करना है, अपने वीडियो को अपलोड करना है। जिस वीडियो को आपको अपना ऐड बनाना है, जो आप प्रमोशनल वीडियो रखे हो, पहले उसे आपको अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करना होगा, ठीक है। फिर जैसे ही आप अपलोड करोगे वो वीडियो आपके यहाँ पे दिखने लग जाएगा। आप उसका यूआरएल कॉपी कर लो, राइट क्लिक करके नए टैब में खोल लोगे और यहाँ से यूआरएल कॉपी कर लो।
और उसे यहाँ पेस्ट कर दो, राइट। देखो ये वीडियो आ गया ना। इसे मुझे क्या बनाना है, इन स्ट्रीम ऐड बनाना है जिसे आप स्किप कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, फिर आपसे पूछता है फाइनल यूआरएल। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने यूट्यूब चैनल का यूआरएल पेस्ट करना है, ठीक है। ऐसा क्यों, जब आपका ऐड नीचे चलेगा तो एक क्लिक पे जो यूआरएल आप यहाँ डाल रहे हो, ये यूआरएल पे क्लिक करने के बाद वो आपके चैनल पे आएगा, राइट। यही वो यूआरएल है जिस पे क्लिक करने के बाद वो आपके चैनल पे आएगा, इसीलिए आपको अपने चैनल का यूआरएल यहाँ पे डालना है, ठीक है। और यही डिस्प्ले भी होगा, यही यूआरएल डिस्प्ले भी होगा। कॉल टू एक्शन क्या है, आपको राइट हैंड साइड में सब्सक्राइब का बटन दिखाना है, तो आप उसे क्या करोगे, लिख दोगे सब्सक्राइब, या आप इसे इनरोल भी कर सकते हो, ठीक है, इनरोल आपकी मर्जी, आप कुछ भी लिख सकते हो। कॉल टू एक्शन बेटर है आप सब्सक्राइब लिख दो, क्योंकि यूट्यूब में सब्सक्राइब चलता है। अब हेडलाइन आप कुछ भी चूज कर सकते हो, लाइक लर्न कुकिंग ईजली, ठीक है, सॉरी पंद्रह लेटर का होना चाहिए, लर्न कुकिंग, ठीक है। अब यहाँ पे देख लो आप डेस्कटॉप में ये जो छोटा सा बैनर टाइप का ऐड आता है ना, उसके लिए ऑप्शन है प्रीव्यू ऐड, ठीक है, और यहाँ से आपको ऐड क्रिएट कर देना, सिंपल, ठीक है, कंटिन्यू टू कैंपेन, राइट, ये आ गया आपका, ओके। अब अगर आप इसे एडिट करना चाहो तो यहाँ से एडिट कर सकते हो, एडिट इन सेटिंग्स, ठीक है। देखिए कैंपेन नेम मैंने क्या डाला था, कुकिंग। अभी ये इनेबल्ड है, आप इसे चाहो तो पॉज भी कर सकते हो और रिमूव भी कर सकते हो, ठीक है। बजट मैंने सौ रुपये लिए थे, इन टोटल मैं हज़ार रुपये भी ले सकता हूँ, दो हज़ार रुपये भी ले सकता हूँ, ठीक है। नेटवर्क कहाँ दिखाना था, ये अगर मैं वीडियो पार्टनर्स को नहीं दिखाना चाहता हूँ, बाद में चेंज करना है तो वो भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब सिर्फ यूट्यूब वीडियोस पे दिखेगा, ऑल लैंग्वेजेस को दिखेगा, कंट्री इंडिया है, टारगेट सीपीएम बिडिंग स्ट्रेटजी है, ठीक है। इन्वेंट्री मैंने स्टैंडर्ड रखा है, एक्सक्लूजन टाइप क्या है, आपने जो सेलेक्ट किया होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। एडिशनल सेटिंग्स में आप देख सकते हो किस जगह दिखाना है। ये एक रह गया डिवाइसेस, ठीक है। डिवाइसेस में आप हर तरह के डिवाइस में दिखाना चाहते हो या कोई स्पेसिफिक डिवाइस है जिसे आप नहीं दिखाना चाहते हो, लाइक आप टीवी पे नहीं दिखाना चाहते हो, हटा दो इसे, ठीक है। उसी तरह से आपको ऑप्शन है ऑपरेटिंग सिस्टम का कि किस तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम में आप दिखाना चाहते हो। अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन पे दिखाना चाहते हो, ब्लैकबेरी पे, आईओएस पे, ठीक है, वो आप सेलेक्ट कर लो या ऑल कर दो, जो आपकी मर्जी, ठीक है। मैंने अगर ऑल कर दिया तो ये सब पे दिखेगा, अगर किसी को हटाना चाहूँ तो हट जाएगा, एंड्रॉयड हट गया अभी, ठीक है, इसे डन कर दिया। फिर डिवाइस मोबाइल, इसे देख लीजिए किस तरह के एंड्रॉयड के भी कई सारे फ़ोन आ रहे हैं, तो कौन से फ़ोन पे आपको दिखाना है, ठीक है, ये भी आपको ऑप्शन है। आप नोकिया के फ़ोन पे दिखाना चाहते हो, ओप्पो ओप्पो के फ़ोन पे दिखाना चाहते हो, रियलमी पे दिखाना चाहते हो, ठीक है, ये आपको ऑप्शन है। वैसे ये कोई करता नहीं है। सिमिलरली नेटवर्क, आप वाईफाई, जो वाईफाई से वीडियो देख रहा है उन्हें दिखाना चाहते हो, या फिर आप कोई पर्टिकुलर नेटवर्क है जैसे रिलायंस जियो, MTNL, आइडिया, किस नेटवर्क पे आप दिखाना चाहते हो, आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हो। इट्स ऑल योर चॉइस, ठीक है। ये डिवाइस की सेटिंग है, आप इसे सेव कर लेना, ठीक है। सिमिलरली फ्रिक्वेंसी कैपिंग भी आपने देख लिया, ठीक है। इसके अलावा और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है जी। दैट्स ऑल फॉर टुडे, मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you and have a nice day.